हमने उनसे रिक्वेस्ट करी थी कि हमें इसकी दस साल की इसकी इंस्टॉर्मेंट कर दी जाए और जब हम प्रॉप्टी की सेल करेंगे उस सेल से पहले हम इस सारी अमाउंट जो भी हमारी तया होगी उसको हम पहले ड्यूस क्लियर करेंगे तब हमारी प्रॉप्टी की साफी नहीं है उसको भी जील कर दिया है इनों ने उनीजो चुराशी से पर काम कर रहा हूं पच्चे बाल रहा हूं चोटे चोटे हैं दिली के अमर कलॉनी में हमने आपको दिखाया था कि किस तरीके से लोग बेहाल हैं दुकाने काफी दिनों से बंद है लगबग दो साल हो चुके हैं लेकिन इनकी कोई बास सुनी नहीं जा रही है यहां पर आज विजेपी नेता हर्दी पूरी जी यहां पर आये थे CAA के सपोर्ट में जैसा कि मैंने उस दिन भी बताया था गोर अन्याएं बिना नोटिस के दो साल से सील पड़ी डबल स्टोरी अमर कलोनी की 350 दुकानों की सुनवाई क्यों नहीं यह सवाल है यहां के वेपारियों का क्योंकि रोजी रोटी का सवाल है इंडिया जेटीन कोशिश कर रहा है कि जो इनकी समस्या है वो हम उन कानों तक पहुचा पाएं जिनको यह डिसीजन लेना है कि यह दुकाने खुलें जिस तरीके से यहां के वेपारियों ने बताया कि इनको एक मोटा अमाउंट जमा करवाना है उसके बाद पूरी फॉर्मिल्टी की जाएगी और उसके बाद इनकी दुकाने खुली जाएगी 42 लाग का यह मोटा अमाउंट है 42 लाग हर किसी के लिए बहुत बड़ा अमाउंट है इसमें कुछ ऐसे दुकानदार भी है जो वो नहीं दे सकते हमने आपको उनके घर का जो दिर्शे है वो भी दिखाया इस मार्किट के प्रेजिडेंट हमारे साथ है हम उनी से बात करते ह आज हर्दीपूरी जी यहां पे सिये के सपोर्ट में आये थे आप लोगों ने उनसे बात करी यहां की सील हुई दुकानों के बारे में दो साल का समय लगबग पूरा हो चुका है आज हमने अपनी मार्किट के बारे भी उनसे बात की है एक्शली हम उनको बताना चाहते थे कि हम दो साल से किस तरह से बेरोजगर हैं हमने उनको बताया है और वो जो हमें आशवासन देखके तो गए लेकिन उनकी थोड़ी सी जो है ना नॉलेज के लिए हम बता दें कि हम और यहा कि ढ़िए नहीं हैं उनका कहना कि जोम कुछ लोग है इंक्रोच्मेंट में और हम अपना जो 250 प्लस और हम ने उस की पेमेंट डी हुई है हम उसी मेजरमेंट था कर रोपर हैं अगर कुछ इंक्रोच्मेंट है जो उसकी चार्ज़ी में कुरत करना क collection दो यह उनके मिस्टर इंडर सेंडिक है कि हम जो हैं इंक्रोच्मेंट में है अच्छा ये बताइए 42 लाक बोला गया कि 42 लाक रुपे दिये जाएंगे उसके बाद दुकान रियूपन की जाएगी आपको लगता है कि हर कोई दुकान मालिक ये दे सकता है क्योंकि हालात बस से बत्तर होते जा रहे एक दुकान खुलिए 42 लाक रुपे देकर दो साल हो गए हैं हम लोग खाली बैठे हुए काम नहीं हो रहा हम लों का पैसे हमारे खाली हो चुके हैं जो मारी सेविंग्स थी खतम हो चुकी हैं बैस लाग रिपे बहुत बड़ी अमाउंट है जो हम लोग नहीं पे क करता हूँ वो सरकार जिसने भारत के लिए विकास के लिए काम कर रही है मोधी जी की सरकार अपनी वोट भारतिया जनता पार्टी को दो मोधी जी की सरकार दिल्ली में भी बनवाओ अगर दिल्ली की सरकार और केंद्रे सरकार दोनों भारतिया जनता पार्टी की होंगी इसमें आपका भला होगा और जो देश का जो विकास है वो और तेजी से आगे पड़ेगा यह मार्किट का वो एरिया है जहां पर असली वज़ा है लोगों की जो दुकाने हैं वो बंद हैं उसकी वज़े से लोग काफी परेशान हैं लेकिन यहां पर जिस तरीके से हमने लोगों की परेशानी आपको दिखानी की कोशिश करी थी अंकल कितने सालों से दुकाने हैं आपकी यहां पर दुकाने तो 25-30 साल से हैं और कुछ जो है बाद में बनी है पर यह दिमांड है वह बड़ी अंगेस्टिफाइड है आपका नाम क्या है एसी खन्ना है मेरे नम और यह जो पेम मेरी का है मोस्ट पॉस्ट को क्लोनी का और यह सी टाइप टैने डी कलोने तो यह एक्वेटर रेट कैसी हो सकता है वह जिन्होंने रेट यह फिक्स किये हैं वह उनके को जस्टिफाइड यह जस्टिफिकेशन है नहीं और दूसरा एक यह रिपोर्ट 2002 में एक सर्वे हुआ बार-बार से ना किसी में उस ब्स और में लिखा कि उसका रंग रूप क्या था दफूप नंका उसकी मजियर्मेंट किया थी जब आपके पास यह नहीं है आज की डेट में थानुत और जा लिए उसमें कोई लिया इस हुए लिए एक वह हमारी अपनी जमीन पर अपना प्ल को लेकर के क्योंकि आगे की जमीन हमारी है पीछे की और यह हमने पच्पन में जब लीज़ीट बनी थी पेमेंट इनको दी हुए है और इसको 531 रुपए का इंसे डिटेल भी मांगा हुआ है कि जो लैंड वाल्यू है हाद एक से आपने 500 करती लिए थी वो किस हिसाब से हो चुकी है दिल्ली की सर्द हवाओ में जिस सरीके से फरवरी के महीने में दिल्ली विधान सभा के इलेक्शन होने हैं आपको गर्माहाट यहां पर भी दिखेगी मुद्दा बहुत खास यहां पर है अमर कलॉनी की बंद हुई दुकानों का दो साल हो चुके सील हो चुकी ह है 351 या 351 दुकाने बंद है एक खुल गई है तो 350 हो गई है एक दुकान के पीछे एक परिवार में कम से कम 10 लोग हैं तो आप सोच सकते हैं कि कितना बड़ा यह मुद्दा है दिल्ली सरकार के लिए हो चैकेंद्र सरकार के लिए हो मुद्दा बहुत गरम है आपने दुका बीस आपके लिए बहुत अच्छा है आपके और साथियों की भी दुकान खुले हर्दीपूरी जी से बात हुई लगता है कि कितने दिनों में 15 से एक हफ्ता 15 दिन एक हफ्ता यह दुकान खुल जाएगी आप लोगों की बात हुई हर्दीपूरी जी से देखिए हमने आज 15 मिट पूरी मीटिंग होई है हम हर बात की चर्चा की है वह करें आप स्टैब बाइस चलो सारे सब्सक्राइब मतलों एक चड़ोगे दूसरी चड़ोगे तीसी जाओगे अखेल अकेल अनो थ्राइस को लोगों की जो प्रॉब्लम है मैंने वही बोला उनको कि हमारी है यह प्लॉट अलोट के चौन सब्सक्राइब को वह जगह है और वही जगह को हमने उटास्स कर दे हमने कुछ में लेकिन महुंते की में इसाब से कि यह आपकी जो लेंड है वह उसके बाद इसके बाद उसकी पॉलिस नोटिस है ते ले करने आए हैं तो उसको पकड़के पुलिस वालों ने मारते वे ले गए तो मैं अपने बेटे को बचाने निकल गया बस मुझे ये बता है मेरा बाकी का हम समान अंदर रहे गया और मैं खुद भार रहे गया दुकान के भार ही घड़ा हूं मेरी दुकान प्रपर ली आपके सा हैं कि क्या होता है अब हमें कुछ नहीं बता हमारा क्या होने वाला हागि दिल्ली का इलेक्शन शूरू हो चुका है काॉंडण शूरू हो चुका है हर कोई पार्टी अपनी जीद खेल है वह शुरू और देखना ये होगा कि अमर कोलॉनी के लोगों की जो दुकाने साथ ब नमस्कार